सब्सक्राइब कीजिए dhyeya ias channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya ias team की ओर से आपका स्वागत करता हूं dhyeya tv पर। हम बात करेंगे DAILY CURRENT AFFAIRS के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। इस वीडियो में मैं दो टॉपिक डिस्कस कर रहा हूं। पहला जो टॉपिक है इसमें हम बात करेंगे WHO के BioHub Initiative के विषय में, समझेंगे कि आखिर ये WHO का BioHub Initiative क्या है, क्यों चर्चा में बना हुआ है और क्यों हमारे लिए महत्वपूर्ण है। वहीं जो दूसरी खबर है उसमें हम बात करेंगे श्रीलंका के पास घटित हुई एक घटना के विषय में जो समुद्री पारिस्थितिकी अर्थात मेरीन इकोसिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण है। आइए इन्हीं दोनों खबरों को एक एक करके विश्लेषित करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे WHO के BioHub Initiative के विषय में। सबसे पहले इसी शब्द को समझ लीजिए कि आखिर ये बायो हब क्या होगा। तो जैसा कि आपने देखा होगा, अधिकांश देशों में क्या होते हैं, कुछ लैब होते हैं। उन लैब में क्या होता है कि बीमारियों पर रिसर्च होता है, बैक्टीरिया, वायरस, फंगस जो होते हैं इन पर रिसर्च हो रहा होता है। और रिसर्च करके हम क्या कर रहे होते हैं, ये जो पैथोजेंस हैं अर्थात बैक्टीरिया, वायरस, फंगस हैं, इनके द्वारा जो बीमारियां फैलती हैं उनको रोकने की हम जो है कि निदान की पद्धति तलाश रहे होते हैं। लेकिन कई बार आपने देखा है कि यहाँ से क्या होते हैं, वायरस जो है कि बाहर आ जाते हैं। जैसा कि कोविड के संदर्भ में कहा जाता है कि यह क्या हुआ, चीन का जो वुहान लैब है वहां से बाहर आया था। तो इसमें दिक्कत ये होती है कि सभी देश अपना अपना लैब चला रहे हैं, सभी के पास कुछ अपने जो है कि बैक्टीरिया हैं, वायरस हैं, फंगस हैं, जिन पर वो रिसर्च कर रहे होते हैं। और किसी देश को अगर दूसरे जो है कि बैक्टीरिया, वायरस, फंगस की जरूरत होती है तो दूसरे देश से प्राप्त कर लेता है। तो अब WHO ने कहा कि नहीं, हम इसको थोड़ा सा चेंज करते हैं। हम क्या करते हैं, एक बायो हब बनाएंगे और यह बायो हब क्या करेंगे, इनमें क्या होगा, जो यह बायोलॉजिकल मटेरियल होते हैं अर्थात जो बैक्टीरिया है, वायरस है, फंगस है, कोई जीव है जिस पर हम रिसर्च करना चाहते हैं, इनके लिए क्या होगा, एक प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा और इनको यह सुनिश्चित किया जाएगा कि जो भी लैब है वहां पर जो भी एक्टिविटी हो रही है उसकी वैश्विक जानकारी हो, अर्थात कहां पर किस बैक्टीरिया, किस वायरस, किस फंगस पर क्या रिसर्च चल रहा है। साथ ही साथ ये जो बायोलॉजिकल मैटर हैं अर्थात बैक्टीरिया है, वायरस है, फंगस है, जब एक देश से दूसरे देश लाए जाते हैं तो उनके जो कि सुरक्षा कैसे हो, साथ ही साथ अगर कोई टेस्ट के दौरान कोई वायरस अगर बाहर आ जाता है तो कब इसकी सूचना दूसरे देशों को देनी है। जैसा कि कोविड के संदर्भ में हुआ, चाइना ने अगर समय रहते इसकी सूचना दी होती तो शायद आज यह रूप नहीं होता। तो कुल मिलाकर यह जो बायोलॉजिकल मैटर्स होते हैं, मटेरियल होते हैं, इनके लिए क्या किया गया है, एक प्लेटफॉर्म का विकास किया जा रहा है और यही प्लेटफॉर्म क्या कहलाएगा, बायो हब कहलाएगा। थोड़ा अब इसको और समझते हैं। तो हुआ क्या है, विश्व स्वास्थ्य संगठन एवं स्विट्जरलैंड के मध्य एक MOU अर्थात मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है। इसके तहत एक स्थान है स्पीच जो कि स्विट्जरलैंड में है, यहाँ पर क्या किया जाएगा, प्रथम बायो हब प्रयोगशाला बनाया जाएगा। और ये जो बायो हब लैब के रूप में होगा, ये क्या होगा, एक प्लेटफॉर्म होगा। यहाँ से दूसरे देश क्या कर पाएंगे, जो बायोलॉजिकल मटेरियल होते हैं उसको ले पाएंगे, साथ ही साथ उसका भंडारण कैसे किया जाए, उसको कैसे जो है कि बैक्टीरिया, फंगस, परजीवी की एक देश को अगर आवश्यकता है तो दूसरे देश में कैसे पहुंचाया जाए, उनका रख रखाव कैसा हो, उनके फैलाव की जानकारी जो है कैसे दी जाए, इन सभी चीज़ों को सुनिश्चित करने का प्रयास करेगा यह जो है कि स्विट्जरलैंड में प्रथम बन रहा बायो हब प्रयोगशाला। ये भी क्या होगा, एक लैब में होगा, लेकिन जो इसके स्टैंडर्ड्स होंगे वह अलग लेवल के होंगे और अगले जो भी प्रयोगशालाएं इस इनिशिएटिव में जुड़ेंगी सभी को क्या करना होगा, इसका पालन करना होगा। अर्थात चाहे सिक्योरिटी का फीचर्स हो या फिर डेटा को जो है कि शेयर करने की बात हो या फिर जो है कि बैक्टीरिया, फंगस या जो पैरासाइट्स वगैरह हैं इनकी किसी दूसरे देश को आवश्यकता हो तो एक लैब से एक दूसरे लैब तक कैसे इनकी आपूर्ति हर जगह सुनिश्चित हो, ताकि किसी को ऐसे ही बैक्टीरिया वायरस जो है कि जनरेट ना करना पड़े। इन सभी चीज़ों को आगे बढ़ाया जाएगा इसी बायो हब जो है कि इनिशिएटिव के माध्यम से। इसमें क्या होगा, धीरे धीरे जो विश्व की प्रयोगशालाएं हैं उनको जोड़कर एक चैन का निर्माण किया जाएगा। इससे क्या होगा कि जो भी प्रयोगशालाएं यह बैक्टीरिया, फंगस, पैरासाइट्स वगैरह पर अगर कार्य करना चाहती हैं तो उनको यह जो बायोलॉजिकल मटेरियल है यह सुरक्षित और आसान तरीके से उनको उपलब्ध हो पाएगा और साथ ही साथ यह पता रहेगा कि कहां पर किस प्रकार की एक्टिविटी हो रही है। इससे ये भी होगा कि जब सभी लैब में इन बायोलॉजिकल मटेरियल की आपूर्ति समय पर हो पाएगी, सभी चीज़ों की जानकारी पारदर्शी तरीके से होगी, वहां पर सिक्योरिटी के मेजर्स अच्छे होंगे, तो इससे क्या होगा, रिसर्च की एक्टिविटी को बढ़ावा मिलेगा और साथ ही साथ जो बीमारियां हैं उनको रोकथाम में पूरा वैश्विक जो नेटवर्क है वो तुरंत एक्टिव हो सकेगा। इसके अलावा ये भी सुनिश्चित किया जाएगा कि कोई भी पैथोजेंस है, अगर इसके विषय में कोई सूचना किसी भी लैब को मिलती है तो दूसरे लैब को दे, इससे क्या होगा कि सभी देश की लैब क्या करेंगे, उसको गंभीरता से लेकर उस पर कार्य कर सकेंगे। जैसा कि कोविड के संदर्भ में चाइना अपने तरह से निपटता रहा, लेकिन अगर उसने सभी सूचनाएं पारदर्शी तरीके से दी होती तो आज ये कंडीशन ना होती। कुल मिलाकर इससे क्या होगा, जो जैविक सामग्री है अर्थात यह जो बैक्टीरिया, वायरस, फंगस वगैरह होते हैं, इनके जो लैब में इनके रिसर्च के लिए जो सामग्री चाहिए या फिर बैक्टीरिया वायरस की ही आवश्यकता हो, तो जो द्विपक्षीय समझौते होते हैं जो कि एक लैब से दूसरे लैब के मध्य हो सकते हैं, एक देश से दूसरे देश के मध्य हो सकते हैं, इसमें कमी आएगी और ये क्या होगा, वैश्विक नेटवर्क की जो है कि मार्ग प्रशस्त हो सकेगा। इससे ये भी होगा कि जैविक जो सामग्री है उसका भंडारण, परिवहन और जो वैश्विक निगरानी है वह बढ़ पाएगी। इसमें जो भी सदस्य देश होंगे उनको अपने यहाँ के जो जैविक सुरक्षा है लैब के उसको बढ़ाना होगा, प्रयोगशाला की तकनीकी को उन्नत करना होगा और उसमें जो है कि मेन रोल अदा करेगा अभी जो प्रथम प्रयोगशाला बनाया जा रहा है वो क्या होगा, एक मॉडल के रूप में होगा। और इस तरह से जो प्रयोगशालाओं की सभी आवश्यकताएं तकनीकी से लेकर उपकरण से लेकर या फिर आवश्यक वस्तुओं को लेकर सभी पूर्ति हो पाएगा। इसके माध्यम से एक रेगुलेशन का निर्माण किया जाएगा जिससे किसी पैथोजन के प्रसार की तुरंत सूचना दिया जा सके और उसके प्रसार को रोका जा सके। WHO और स्विट्जरलैंड के बीच इस बायो हब को बनाने की जो घोषणा नवंबर 2020 में ही हुई थी, जो कि अब जो है कि साकार हो रही है। यह जो इनिशिएटिव है या जो बायो हब है, यह क्या करेगा, महामारी विज्ञान और नैदानिक डेटा अर्थात एपिडेमियोलॉजिकल एंड क्लिनिकल डेटा के समन्वय को बढ़ाएगा। इसका मतलब यह है कि जो महामारियों के लिए हम रिसर्च कर रहे हैं और उनके उपचार के लिए जो डेटा चाहिए, क्योंकि सभी चीज़ क्या है, डेटा का है कि कौन सा वायरस किस तरह से म्यूटेंट कर रहा है, किस तरह से उसमें परिवर्तन आ रहा है, कैसे उसका हम निदान कर सकते हैं, इनके डेटा के जो है कि इंटीग्रेशन को यह बढ़ाएगा। इससे क्या होगा, निदान, चिकित्सा, टीका निर्माण की प्रक्रिया आसान और सुरक्षित होगी। तो प्रायोगिक तौर पर ये जो बायो हब है इसमें कोविड-19 और उसके वेरिएंट के विषय में भी कार्य प्रारंभ किया गया है। आगे इसका जो विस्तार है अन्य पैथोजन पर किया जाएगा, अन्य बीमारियों के संदर्भ में किया जाएगा। प्रश्न आएगा क्यों महत्वपूर्ण है, तो सबसे पहले महत्वपूर्ण इस वजह से है कि हमने कोविड-19 से सीख लिया है कि कभी भी अगर कोई वायरस या जो है कि किसी भी प्रकार का अन्य पैथोजन अगर वातावरण में आता है जिससे लोगों को हानि हो सकती है, तो उसके लिए हमारे पास एक नेटवर्क होना चाहिए कि कैसे इस चीज़ को रोका जाए कि कभी भी कोई वायरस आए तो तुरंत सूचना मिले और पहली बात तो बाहर ही ना आ पाए। दूसरा, जो भी लैब है उनमें जो सुरक्षा के प्रोटोकॉल्स हों क्या हों, इन सभी चीज़ों को हमने कोविड-19 से सीख लेते हुए इस BioHub Initiative को बढ़ाया। इससे क्या होगा, समय रहते जानकारी उपलब्ध होगी, रोकथाम आसान होगा, जो द्विपक्षीय समझौते होते हैं वह कम होंगे और इससे क्या होगा, एक वैश्विक नेटवर्क को एक सेंट्रलाइज एक ऐसा चैन विकसित हो पाएगा जिस पर सभी को विश्वास होगा, सभी चीज़ें सभी चीज़ें क्या होंगे, पारदर्शी होंगे। इससे जैविक सामग्री की उपलब्धता सुनिश्चित होगी, भंडारण भी ठीक हो सकेगा और प्रयोग की जानकारी होगी और इस तरह से अंतर्राष्ट्रीय प्रयोगशालाओं का नेटवर्क बन पाएगा। अब हम समझते हैं WHO और कोरोना वायरस के संदर्भ में कुछ चीज़ों को आप समझ लीजिए। आपको पता है कि WHO जो है कि कोरोना वायरस को वुहान लैब से जोड़ने से इनकार करता आया है और इसी मुद्दे को लेकर अमेरिका और WHO में देखा आपने कितना तनाव हुआ और ये जो तनाव है वो WHO से अमेरिका के अलगाव का भी कारण बना। तो कुल मिलाकर दरअसल यह जो WHO है वह सुनिश्चित करना चाहता है कि आगे से जो भी कुछ हो वो एकदम क्लियर हो, जिससे इस संस्था पर इसकी जो गरिमा है, इसका जो नाम है, यह बर्बाद ना हो या इस पर कोई प्रश्न चिन्ह ना उठे। और चूंकि WHO चीन का पक्ष लेता आया है तो इससे क्या हुई, इसकी जो गरिमा है वो धूमिल हुई है। कई लोग इसकी विश्वसनीयता पर प्रश्न उठाते हैं, इसलिए लोगों का कहना है कि WHO अपनी विश्वसनीयता को बढ़ाने के लिए ऐसा कर रहा है। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो WHO अपने उद्देश्यों की पूर्ति में एक और कदम आगे बढ़ा रहा है। प्रश्न आएगा कि आखिर WHO के उद्देश्य क्या थे? तो WHO का उद्देश्य था कि जो वैश्विक स्वास्थ्य है उसमें जो है कि वृद्धि की जाए, साथ ही साथ जो वैश्विक स्वास्थ्य संबंधी चुनौतियां हैं, समस्याएं हैं, उनमें जो है कि इंटीग्रेशन लाकर वैश्विक सहयोग को बढ़ाकर मानव स्वास्थ्य को आगे बढ़ाया जाए। और इसी उद्देश्य के तहत 7 अप्रैल 1948 को इसको स्थापित किया गया। 194 सदस्य देश हैं, इसके सदस्य देश हैं। मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। तो इसी उद्देश्य की आगे बढ़ाने के लिए यह किया गया है। इसके अलावा ये ध्यान रखिएगा कि यूनाइटेड नेशन की आनुषंगिक इकाई है। इसका जो पैतृक संगठन है वो बहुत महत्वपूर्ण है, वह है संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद। तो ध्यान रखिएगा। और बाकी इनके महान जो निदेशक हैं उनका भी नाम आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं श्रीलंका के पास घटित हुई एक घटना के विषय में। तो आपने कोलंबो कोस्ट का नाम सुना होगा। तो इसके बाहर एक कंटेनर पिछले सप्ताह से आग की समस्या का जो है कि सामना कर रहा है। पहले आग रुक गई थी, लेकिन चूंकि उसमें जो क्या है इस कंटेनर में केमिकल थे और जो केमिकल थे उसमें जो है कि फ्यूल्स भी था, नाइट्रिक एसिड जैसे जो है कि केमिकल्स थे, अन्य ऐसे तत्व थे। इनमें क्या हुआ, एक बार जो है कि बंद हो गया था आग, लेकिन फिर से क्या हुआ, जैसे ही कंटेनर पलटे फिर से आग जो है कि बढ़ती चली जा रही है। अभी जो फ्यूल है, जो केमिकल है, इनका जो रिसाव है समुद्र में होने लगा है। और ये जो कंटेनर था इसका नाम था MV express Pearl. तो यह MV express Pearl क्या है ये आपको याद रखना है। इससे भारत जो है कि इसमें क्या कर रहा है, तो भारतीय तटरक्षक बल अर्थात इंडियन जो है कि कोस्टल गार्ड का जो जहाज है वो वज्र और समुद्री जहाज जो है कि प्रहरी वहां पर पहुंच गया है और उसको जो है कि वहां पर जो आग लगी है उसको बुझाने का प्रयास किया जा रहा है। इस पोत पर अर्थात जो जहाज था इस पर 5 भारतीय भी सवार थे और यहाँ पर इंडियन कोस्ट गार्ड का जो प्रहरी जो जहाज गया है, ये तेल रिसाव की समस्या का समाधान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। श्रीलंका इसको जो है कि इस आग पर काबू करने का लंबे समय से प्रयास कर रहा था, लेकिन उसको सफलता नहीं मिल पाई है। अब आपको पता है कि जो तेल में समुद्री रिसाव होता है ये कोई आज की घटना नहीं है, ये बहुत लंबे समय से होता है। और तेल का जो अधिकांश रिसाव होता है ये कहाँ से होता है, जो समुद्र में ये जो जहाज होते हैं जो फ्यूल को कैरी कर रहे होते हैं, इनमें जो दुर्घटना की वजह से होता है। और यह जो है इससे लगभग 80% का योगदान होता है कि ये जो समुद्र में जहाज टकरा जाते हैं या टैंक कंटेनर गिर जाते हैं तो 80% का इसका योगदान होता है। और इससे क्या होता है कि जो वहाँ का इकोसिस्टम है वो काफ़ी प्रभावित होता है। जैसे कि सब जब क्या होता है तेल का रिसाव होता है तो ऑक्सीजन का लेवल जो है क्या हो जाता है उसमें कम हो जाता है। इसके अलावा जो समुद्र ऑक्सीजन का लेवल जब कम हो जाएगा तो वहाँ पर जो मछली है, जो जीव हैं, पूरा जो मैरीन इकोसिस्टम बना हुआ है उस पर क्या होता है निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। इसके अलावा जो समुद्री जीव हैं, चाहे मछली हो या पक्षी हो, उन पर भी प्रभाव पड़ता है। आपने देखा होगा जो पक्षी होते हैं जैसे ही उस पानी में डूब जाते हैं या उन पर पानी पड़ जाता है वो अलग, तो उनके जो पंख होते हैं वो चिपक जाते हैं और उसके वजह से उड़ नहीं पाते। साथ ही साथ जो अगर वह पानी तेल वाला चला जाता है तो उनकी किडनी खराब हो जाती है, मतलब उनका पूरा जो मेटाबॉलिज्म है, कैटाबॉलिज्म का प्रक्रिया वो प्रभावित हो जाती है। जो मैरीन इकोसिस्टम होता है, आपको पता है कि मैरीन इकोसिस्टम में एक जीव दूसरे जीव को अपना भोजन बना रहा होता है, उस पर प्रभाव पड़ता है। और जो यहाँ पर रहने वाले जो भी जीव हैं, जो भी प्लांट्स हैं, वह खत्म हो जाते हैं। धीरे धीरे क्या होता है कि यह जो पेट्रोलियम हाइड्रोकार्बन है, विषैले धातु हैं और जो प्रदूषक तत्व हैं, यह समुद्र में जो है कि इनका अनुपात बढ़ता जाता है और यह क्या होता है खाद्य श्रृंखला के माध्यम से इंसानों तक भी पहुंचते हैं। इसलिए यह जो यहाँ पर घटना हुई है, यह घटना दो पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है। पहली बात तो यहाँ पर यह देखा गया है कि सुरक्षा के जो इंतजाम है वो बहुत बेहतर नहीं है। दूसरा जो है कि यह मैरीन इकोसिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी बड़ी चुनौतीपूर्ण घटना माना जा रहा है। I hope जो है कि चूंकि भारतीय तटरक्षक बल अर्थात इंडियन कोस्ट गार्ड वहां पर पहुंच चुका है, सभी चीज़ों को बहुत आसान तरीके से डील कर लिया जाएगा। बावजूद इसके कि चूंकि इस समय बंगाल की खाड़ी में जो आपने देखा कि साइक्लोन की कंडीशन बनी हुई है, इसकी वजह से जो कि जल का जो है फैलाव तेजी से हो रहा है, तो इसमें चुनौतीपूर्ण जो सबसे बड़ी चीज होगी वह वही होगी कि आखिर जो तेल रिसाव हो रहा है, जो केमिकल्स जा रहा है, इसको कैसे रोका जाए। I hope आप समझ पाए होंगे कि यह जो MV Pearl express Pearl है ये क्यों चर्चा में बना हुआ है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.